सेहत के लिए हानिकारक है ये फूड कॉंबिनेशन फूड हैबिट को लेकर इंसान को हमेशा अलर्ट रहना चाहिए इन में खास कर हेल्दी फूड के कॉंबिनेशन को लेकर ध्यान रखना चाहिए एक्सपर्स का मानना है कि हेल्दी फूर्ड का कॉंबिनेशन बेहत खतरनाक होता है इसे आप गंभी रूप से बिमार पढ़ सकते हैं तो आईए जानते हैं वो कौन से ऐसे फूर्ड कॉंबिनेशन है जो सेहत के लिए नुकसान दायक साबित हो सकते हैं दूद और मचली दूद को सेहत के लिए बहुत फायदे मनमाना जाता है तो वहीं मचली भी सेहत के गुणों से भरपूर है लेकिन इन दोनों को एक साथ खाना सेहत के लिए हानिकारक हो सकता है दूद के साथ मचली का सेवन करने से रिसकिन सम्मदित समस्याएं हो सकती है शहद और मूली शहद और मूली दोनों को ही स्वास्त के लिए फायधे मंद माना जाता है लेकिन आपको बता दें कि इन दोनों को एक साथ खाने से शरीर को कई परिशानी हो सकती है मूली और शेहन का एक साथ सेवन करने से शरीर में टॉक्सिन पैदा होते हैं जिससे पाचन ख्रिया बिगर सकती है चिकन और आलू चिकन लवर अक्सर चिकन को अलग-अलग फ्लेवर में खाना पसंद करते हैं चिकन प्रोटीन का अच्छा सोर्स है लेकिन अगर चिकन के साथ आलू का सेवन किया जाए तो ये पेट गैस पेट फूलने जैसी समस्याएं पैदा कर सकता है दूद और तर्बूस गर्मियों के मौसम में तर्बूस का सेवन ज्यादा तरलोग करते हैं क्योंकि तर्बूस में पानी की मात्रा अच्छी पाई जाती है जो शरीर में पानी की कमी को दूर करने में मदद कर सकता है लेकिन दूद के साथ तर्भूस खाना सेहत के लिए नुकसान दायक हो सकता है क्योंकि दूद को पचने में समय लगता है और तर्भूस को पचाने के लिए एसिट की ज़रुत होती है ऐसा करना आपकी सेहत के लिए हानिकारक हो सकता है जब आप दूद का सेवन करते हैं तो इसके साथ खटी चीजों जैसे नीबू का सेवन नहीं करना चाहिए अगर ऐसा किया जाए तो इससे बधहजमी जैसी समस्याएं हो सकती है इसलिए नीबू और दूद का सेवन कभी भी एक साथ नहीं करना चाहिए इसकी जगा आप दोनों चीजों के बीच कम से कम एक घंडे का अंतराल रखें